ठीक है, देखो, ये क्या है, I में 5 है ना, और ये क्या है, वाइल, I is less than, equal to 20, और print करवाएगया है I को, तो ये बताओ, कि I को print करवाएजाएगा, तो क्या यहां आएगा, आउट्पुट क्या बनेगा तुम्हेरा, आउट्पुट बताओ, इसका आउट्पुट आएगा, प हाँ बता रहे हैं ध्यान से सुनो इनिशिलाइज किया है आई में 5 है तो 5 तो प्रिंट ही होगा और कह रहा है कि I is less than अब इसी को हम कंट्रोल स्टेट्मेंट भी कहते हैं क्योंकि एक बार लिखेंगे और कई बार वो चीजें आएंगी तो इसे हम कंट्रोल स्टेट्मेंट कह कराना हो तो हम लूप लगा करके वो टास्क कराते हैं और इसी को कंट्रोल स्टेट्मेंट कहते हैं दो टाइप का हता है एक वाइल जो पढ़़ रहे हो और दूसरा थीक है ना में दो थेक्ति के बराबर रहं रहेहिए और राइप को प्रिंट करायाँ जारा है यह बताओ कि कहीं पर भी तुमको यह दिखाई दे रह harassment कर वा यहाँ पर तो सिर्फ यह बात कहीं जा रही है आई की बेल्यू 20 से जोटी रहेगीजा 20 के बराबर रहेग और फिर आई को ही प्रिंट कराया जा तो आई में क्या value है तो 5 print हो जाएगा पहली बार में फिर condition यहां पर आएगी तो अभी तो 5 है आई में क्या है 5 है ना तो फिर क्या होगा फिर नीचे क्या होगा फिर 5 आएगा क्योंकि आई में क्या value है 5 है और 5 is less than equal to 20 है equal to तो नहीं है लेकि less है ना तो less than है तो फिर 5 हो जाएगा फिर यहां पर जब print हो जाएगा 5 तो फिर condition ऊपर जाएगी तो आई में क्या है तो फिर क्या होगा 5 is less than 5 less है 20 से तो फिर क्या print होगा 5 ही print होगा अच्छा फिर देखो यहां पर i में क्या है और फिर यहाँ पर condition यहाँ तक आ गई फिर यहाँ पर आएगा तो यहाँ पर जब आएगा तो i में क्या है तो 5 है तो 5 इस less than 20 है नीचे ना increment है ना decrement तो यह 5 क्यों है unlimited time print होता रहेगा यही होगा इस ठीक है एक बार इस program को चला के देखा जाए कि क्या होता है फिक है दूसरे चीज यहाँ पर अगर हम enter करके और यहाँ पर increment करवा दें जैसे i plus is equal to कर दें 1 तो क्या होगा तो 19 तक यह print होगा तो 19 तक आजएगा मतलब 5 के बाद तक 6 हो जाएगा अब यह 6 क्यों होगा 5 के बाद इसलिए होगा कि यहाँ पर क्या है 5 और पूछा जा रहा है i में 5 है न तो 5 is less than 20 है true है condition true रहेगी तो यहाँ 5 print हो जाएगा अब कहा रहा है i plus equal to 1 तो i में 1 जोड दीजिए और जब i में 1 जोड यहाँ तो क्या होगा i की value क्या बन जाएगी 6 बन जाएगी पांट में 1 जोड़ों के तो 6 बन जाएगा तो जब 6 बनेगा तो 6 is less than equal to 20 है तो इसलिए हाँ पर 6 print हो जाएगा फिर ऐसे करके 7, 8, 9, 10, 11, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18 19 तक आएगा यह ठीक है न प्रोग्राम में इसको चला लेते हैं एक बार यहाँ से सेव करते हैं और यहाँ पर जा करके और इसको किसी भी नाम से सेव परके एंटर करेंगे जब चलाएंगे तो देखें केवल 5555 continue उसलिए प्रिंट हो रा जिसकी मैंने बताया था दूसरी चीज की अगर हम इसमें इंक्रिमेंट या डिक्रिमेंट करवा देते हैं जैसको अब एक बार इसको चला भी लेते हैं तो यहाँ से रन करवाते हैं इसको और रन करवाएंगे देखें तक यहाँ यहाँ पर less than equal to किया गया यह कहानी है यह इंक्रिमेंट की कहानी है ठीक है ना